सब्सक्राइब प्रतेहारा प्रनयाम कर दो डाई घट कर दो कर दो अमा Woah रडय कि आ… किस अँए अब बाल्ट कि अप्रेश कर एफ यह इंवेंद वे और नहीं. कर दो अजाल कर दोंसते हैं. कि अप्रेश कर दोग्यारिव नहीं है? इंवे हुआ प्रेश काुए अभिए टो जब टो शब तो हाओ जब समया आई प्रेश हैं. कर दो कर दो क्लियर है पिटया? My voice is clear? Yes, ma'am. Should we move forward? हमने कल कर भी कर लिया है कि हमने 8 जो हैं वो ऐलीमेंट इनको अश्टांग भी कहते हैं. तो ये एट ऐलीमेंट तो हैं यमा नियमा आसना अब चो आसना के बारे में अगर आजे कि write a note on आसना तो so you have to write this is the third element of a yoga ठीक है and आसना किसको कहते हैं पेटे पोस्टर्स ऑ। बॉड़ी पोस्चर को हम आसना कहते हैं and it is further divided into three parts, lying, sitting and standing posture ठीक है ना, इन तेन वे से हम आसन को कर सकते हैं हमने आजेक के बारे में डिसकस किया था कि कौन कों से स्टैडिंसा है कि कुछ कुम के रहें के पॉड़ी को अपफ़ stretch करते हैं जिससे हमारी लेक्स की flexibility, ankle की flexibility, muscles strong हो जाते हैं, हमारी fat जो है वकम हो जाती है, height gain हो जाती है बच्चों की, इसलिए this exercises, or you can say this, asana is good for our this thing, and moreover spondylitis, लेगर है next spondylitis के लिए हमारी ये बहुत अच्छा लिए हैं, अब हमने दूसरा करना है, that is regarding, कौन सा आसन है, तिकोन आसन, तिकोन का मतलग क्यों होते हैं, बटा, what is the meaning of तिकोन, हिंदी में, तिकोन किसको कहते हैं, बटा, आपको, triangle, yes, triangle, जैसे चोरस बोलते हैं, चार एंगल वाले को, square जिसको हम बोलते हैं, इसी तरह, triangle जो है, that is a, तीन कोन वाला, ठीके न, जिसके वर्टेस त्री होते हैं, उनको हम triangle कहते हैं, अब त्री कोन आसन हम कैसे करते हैं, ये भी एक standing आसन है, त्रीकोस आसन में हम अपने legs को, यह हमारे foot जो है, वो कहते हैं, हमारे foot apart रहते हैं, और हम हमेशा opposite जो leg है, या उसको try करते हैं, touch करने का हमारा opposite hand जो है, वो foot के साथ रहते हैं, और दूसरा straight रहते हैं, इससे normally क्या होता है, हमारी shape जो है, waist की shape, कमर की, waist कम उते हैं आपर कमर है, ठीक है न, वो कैसी हो जाती है, यहां trunk कहते हैं, इसमें एक तो flexibility आज़ती है, और जो extra fat होते हैं, वो धीरे-धीरे, shut down होना शुरू हो जाता है, यानि कि mass जो है, या fat जो है हमारी body में, वो कम होना शुरू हो जाता है, और जो हमारी body से fat निकलेगा, तो obviously obesity हमारी क्या हो जाएगी, लेस हो जाएगी, इसके साथ-साथ ही क्या होता है, वेटे, पेट के turn करने से हमारे sideward करने से बहुत असाइड हम करते हैं, तो इससे जो acidity की problems होती है, क्या हो जाती है, हमारी वो ठीक हो जाती है, हमें उस चीज़ की problem नहीं रहती है, जिसके करण हमारा digestion जो है, उसकी working भी smooth हो जाती है, नॉर्मली होता है, कि लोगों को acidity की problem काफी ज़्यादा रहती है, या उनके लिए, या वो medicine लेते हैं, या कुछ ना कुछ उनका चलता रहता है, लेकिन जब हम तिकोन आसन अगरा रहती हैं, तो ऐसे problems जो है, वो remove हो जाती है, इसी क्लियर बटा, इतनी बात आपको क्लियर हो गई है, अब next अगर हमने, अर्द चक्रा आसन, अब यह जितने भी आसन है न बटा, इनके हिंदी में, जो actual name है, और उसे conversion इंगिश में भी किया गया है, जैसे तिकोन आसन, ट्राइंगुलर आसन, ठीक है, यहां हम उसे pose कह सकते हैं, ऐसे अर्द चक्रा आसन, पहले तो अर्द चक्र का मतलब क्या होता है, अर्द का मतलब आधा, चक्र मिन सरकर, सैमिसरकल हो गया ला, अर्द चक्र मतलब हम क्या कह सकते हैं, लेटर वीर pose, यहां हम अपना उरी body को turn कहते हैं, अब इसमें क्या हमें होता है, पहले हम standing position, यह भी standing position का यह एक आसन है, इसमें हम क्या कहते हैं, पहले स्टेट खड़े होते हैं, फिर bending, one side और हमारा hand पे उसके साथ साथ जाता है, और उसका hand drive को हमारे कहां पर knees पर straight रहता है, यह हमारे spine की flexibility को बढ़ाने में जो बेस्ट है, वो भी कम हो जाती है, abdominals, spondylitis बगरा, back problems, यह लूप्स जो है, यह हमारे जिखने में जो पिछे के तकी flexibility बढ़ जाती है, और problems जो है, वो remove हो जाती है, even कई बार इसके द्वारा जो ball leg है, ball leg जो है, उसकी भी problem कम हो जाती है, कल मैंने कहा था आप से ball leg से मुझी आ रहे हैं, कि deformities के बारे में कल मैंने आप से बोला था कि मैं आपको थोड़ा सा hint दूरी, ताकि आपके लिए तकी आसन सेंड, वो हमारी different types of deformities को remove करने में helpful होते हैं, ठीक है न बेटा, यह हमारी अलगल प्रदार की deformities को remove करने में या improve करने में बहुत ही helpful होते हैं, now the question is, what is deformity, deformity क्या थिस है, formation क्या होती है, what is formation, किसी चीज की बनावट, और जब किसी चीज की बनावट में change आजाएं, उसे हम कहते हैं deformity, ठीक है, हमारी जो ओरीजिनल, जो ओरीजिनल फॉर्म है, यहां हमारा जो structure है, वो किस तरीके से है बटार, that is, don't go further diagram, फिड्यक्ट और खोड़ाने चाहिए नेक बिलकुछ सामने देख रहा हो ये हमारी एक्छल पोस्चर है this is our extra exact posture standing straight keeping the eye the parallel way हमारे shoulders broad होने चाहिए है straight ठीक है हमारी back जो है वो चाहिए होने चाहिए leg straight होने चाहिए लेकिन because or you can say due to some causes of different types of things हम कई बार अपने पुस्चर को खुद खराब कर लेते हैं ठीक है कल पहली बात में की काइफ़सिस की अब यह काइफ़सिस होता क्या है काइफ़टिक प्राइब्लम क्या है जिसे पंजाबी में हम कुभू में की हते हैं आगे की तरफ प्रेंट हो जाती है यह कब होता है जैसे आपको स्कूल में नॉर्मली या पेरिट्स भी चोटे होते हैं इसको चेक करते हैं बच्चे को सीधा करने की कोशिश करते हैं करते हैं इवन जब क्लास में एंटर गठेट तो उनका पहले होता है बड़ेट और इनस्मार वेग क्यों कहा जाता है सो दाट यह पॉस्चर से शुडबी इन्हें करेक्ट है जब हमारा पुस्चर करेक्ट नहीं होगा बॉडी पुस्चर तो क्या होता है नॉर्मली वी फील फटीग जब हमें स्टेट करवाए जाता है इसके सारे देखते हैं कि कुहां पे वाल के साथ हमें सपूर्ट के जाए थाकि हम इसे करते हैं इसे में आता है यह आते हैं सारे सपाइनल में इसे में हमारी चेस्ट होलो रहती है मिल सागे को होने के करण हमारी बैग जो है वो फोल्ड हो जाती है इवन राउंड शोल्डर इसमें आते हैं दूसरा होता है लडोसिस जिसमें हम पीछे की तरफ करते हैं और जिसके करण हमारी बैग जो हो यह वो हालो रहती है और हमारा बैली जो है पोर्शन वो आगे की तरफ नहर आना शुरू हो जाता है I mean, many reasons are there. In the same way, scholosis, एक जो शोल्डर हो अपड़ होता है, एक डाउनवर होता है, और उसी तरीके से वो चलते रहते हैं. इसके परस्णालिट्य जो है, या हमारी लुप, या पोस्चोर जो है, या सबकर्स्ट अपरस्टे जो है, भाकी चिसे बाद में, अब कही इस में औरमीडील इसाई है, तो जैसे है, नाउट नीज, बड वड सुना होगा, आँप तोर पर हम देखते हैं, कई बच्चों के जो उत्ते होते हैं, वो अंदर की तरफ होते हैं, और चलते हुए टक्रापी निया कई होती हैं, जैसे धनूष होता है उस तरीके से ओर्म होती है, और उसके बाद इन लोगों के लिए भी चलना थोड़ा है, वो मुश्किल होता है, प्लाइट फूट्स आर देर नौर्मली आप अपने शूस में भी देखो गए चपलों में आर्क बना हुआ होता है कई बच्चों के फ्लाइट फूट होते हैं जिसके कारण पैरों के मसल्स वीक होने के कारण अगर अर्ली स्टेज में यह स्टेज्ट में पेरेंट्स तो यह जा सकता है इन में से कई प्रॉब्लम्स जो है उनका हल हमारे पास खुद है अगर हम अर्ली स्टेज में उसको फाइंड आउट कर लें ठीक है ना और योगा जो है उसके आसन इन चीजों की इन डिफॉर्मेटीज को रिमूब करने में हैं अब कुश्चन है यह डिफॉर्म हम जिस डैसल लेते हैं कई बच्चों को आदा तो यह बैट पर ही लेटे रहने की यह कुछी पर ही टेड़े हो जाना यह कुछ है उस चीज का मेजर है डाइट और इसमें जो है फैशन वो बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है अब फैशन कैसे करता है टाइट शर्ट का रिव टाइट शर्ट का रिवाज है आगे से क्रोकोडाइल या वी शेप में हमने वही पहने हैं उससे क्या है हमारे पैर आगे से दब जाते हैं हमारी चाल बिगर जाते हैं इन दे सेम वेए पार गोल्स और पीपल स्टेल आट टोसर देयर पैंसल हिल हैं दूसरी हिल्स हैं उसके पहनने से हमारी जो चाल है उसमें हमेशा खराबी आती हैं ठीक है आई एम नोट कंडेम नहीं कर रही हूं मैं एक जनल आपको एक्जांपील दे रही हूं इस इस नोट रिलेटिट तो एनिधिग ठीक है यह क्या है या पैंट पीछे देखता है या तो वह अपनी चाल को खराब करते हैं या फिर उनके हैं यह यह वर्किंग पर कॉंटिन्यू लगे रहते हैं इस आर दा मेजर कॉज़स ओफ डीफॉमेटी ऑफ अवर बोडी डीफॉमेशन हो जाती है हमारे पोस्चर की जो चीज हमारी बॉडी के लिए रिक्वाइड है उससे भी ज्यादा है ओवर बर्डन कई बार आदत होती है बच्चों को टाइम टेबल स्कूल से मिलने के बाद भी माँ या खुद सारी बुक्स डालते लेते हैं क्यों कौन रोज निकालेगा कौन भूल जाएगा मैडम न सारी बुक्स भर के लिया और उसके बाद बैक को जिस सरीके से हम लेक के आते हैं हमारी बैक पॉन और शोल्डर्स वो राउंड फर्म में आ चाते हैं सम्टाइम्स वी कीप बेट ऑन वन साइड उससे भी हमारी पॉस्टर जो है वो खराब हो जाता है जिसके बारे में हम आम ध्यान ही नहीं देखते हैं इनकी रेमेडी जो हैं या इन चीजों को ठीक करने में बहुत ज़्यदा है योगा या स्टार्टिंग में इन्हें देखकर हम इन्हें आसानी से बच्चों की इन फर्मेशन को ठीक कर सकते हैं काफी हद तक ये ठीक भी हो जाती हैं इसलिए हमें इन चीजों का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है कि हमने किस तरीके से इन सारी चीजों को चेक करना है ठीक है बिटा अब जो नॉर्मली अर्द चक्रासन है How to do the अर्द चक्रासन Standing straight, then Turning your trunk दूसरे साइड पे ट्रंक को Turn करना In the same way again in a this way इससे हमारी यहां की जो waist की fat है वो कम होगी Abdominal उसका change होगा हमारी spondylitis problems जो है या scolosis problem जो है जिनके जो shoulders है One side bending होते हैं वो ठीक हो जाते हैं Even ball leg वाले क्योंकि जब हम कहते हैं पेरों को जोड कर यह exercise करनी है तो उनके ball legs जो है उनमें भी changes आ जाती है उसकी बाद है व्रिक्षासन You know व्रिक्षासन is standing on the one leg और दूसरी leg को उपर उठाकर balancing करना और hand raise करके उपर की तरफ उन्हें जोड़ना अब यह क्या चीज़े हैं यह improve करती है हमारी legs की strength को हमारी balance के जो है quality उसको और ज़्यदा improve करती है और arthritis problem या फिर knock knees knock knees को ठीक करने में काफी helpful रहता है व्रिक्षासन ठीक है क्योंकि हमने एक leg पर खड़े होना है दूसरी leg को उपर गुटने तक लेके आना है और अपनी body को उपर की तरफ खीचना है इसमें क्या होता है arthritis problem you know the problems which are related to the bones those are called arthritis joints के साथ हमारी bone joints के साथ जो related problems होती है उन्हें हम arthritis problem कहते हैं उन्हें ठीक करने में बहुत ज़्यदा ये helpful होती है then Garudasana as you all know how to do the Garudasana इसमें भी leg balancing है हमारी muscles जो है वो tone up हो जाती है अच्छी तरह हमारी legs की flexibility हमारी strength को हमारी strength mind को क्योंकि balancing करना coordination ability को क्या करती है ये helpful होती है अगर normally है हमने question आए कि write down write some standing asana तो उसमें हम आसानी से इनके बारे में लिख सकते हैं कि ये जो asanas है ये सारे खड़ें होके करने वाने हैं Tad asana रिक्षासन है अर्चक्रा आसन है अमरा तिकोन आसन है ये सारे गरुड आसन है ये किसके अंदर आते हैं ये सारे किसारे हमारे किसके अंदर आते हैं standing posture अंदे हैं यह फ्लाइट फुट का है तो इनके रेमेडियस में ठीक है फ्लाइट फुट में क्यों होता है अर्ली स्टेज पर ही पेरेंट्स को यह चेक कर लेना चाहिए तभी हम कहते है न हेल्थ एजूपेशन क्यों ज़रूरी है हर एक के लिए क्योंकि इन चीजों से जब डिफॉर्मेटी आ जाती है हमारे अंदर तो हमारे में इंफिरिक्टी कॉंप्लेक्स भी आ जाता है कंपारेटिव बागी चीजें तो गॉड्ड गिफ्टिट भी हैं बट दोस विचार अडॉप्टिट बाइस चलते हुए अगर शुरू में बच दाट इसनौट अफ यूवफ टो कीप एन आई अगर दचाइल्स एवरीथिंग ग्रोथ में यही ग्रोथ है जो हमने लेसन पड़ा है यही ग्रोथ है कि जब ग्रोथ हो रही है हमने यह चेक करना है कि उसकी चाल जो है वह सही है या नहीं है उसकी लेक्स कहीं अचल स्वीग होने का रहें यही कैर तो यह डी फॉरमेट्व करने के सूर्स शल्स जो है भिसका एक्छ लेसन आएगा तब करवेंगे थे This is just an example which are related with the asanas. ठीक है? और चाह आपको कल प्रेक्टिकल फाइल में कहा है, यह है कि asana के procedure लिखो कि वो किस तरीके से हम करते हैं, और उसके benefits कि इसे हमें इन asanas को करने से हमें क्या फाइदा होता है. उसके बाद आता है बिटें, sitting asana. अब sitting asanas भी हैं, जैसे साथ इस्टैनिक ही हैं, ऐसे हमारे पर sitting asanas भी काफे सारे हैं. उसमें सबसे पहले अगर नाम आता है, जो आम तोर को लोगाने सुनाता है, वो होता है पदमासन. हम उसे कहते हैं, पदमासन, sitting asana में, sorry, इसको lotus के नाम से भी जाना जाता है, lotus asana या lotus posture भी इसे कहा जाता है, क्यूंकि while doing a sitting asanas, हमारी leg जो हैं, वो cross होती है, spine straight होती है, hand जो है, who near to the, straight near to the knees होती है. इसमें क्या होता है, यह हमारी सबसे अच्छी meditation posture है, lotus asana या पदमासन जो है, वो हमारा meditation posture है, और यह best है, इसके बाद क्या होता है, हमारी legs की strength को, और हमारी legs की flexibility को बढ़ाने में, यह helpful होता है, just a minute बेटा, This is helpful in improving or increasing the strength of the legs and the flexibility of the legs. ठीक है न, यह हमारी flexibility को बढ़ाने में बहुत ही जदा.